हेलो फ्रेंड्स, ये हमारी Staircase सीरीज की टेंथ नंबर की वीडियो है। आज की ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज इस एक ही वीडियो में मैं आपकी Staircase को लेकर सभी तरह की कंफ्यूजन क्लियर करने वाला हूं। हर तरह की Staircase कंडीशन के बारे में बात करेंगे और हर Staircase Design फॉर्मूले के बारे में देखा जाएगा। जैसे कि अगर हमारे पास फ्लोर हाइट और riser हाइट है तो नंबर ऑफ riser और नंबर ऑफ ट्रेड कैसे कैलकुलेट करने हैं। अगर tread विड्थ और नंबर ऑफ ट्रेड है तो ट्रेड की लेंथ कैसे फाइंड आउट करेंगे। अगर इंक्लाइंड लेंथ है वेस्ट स्लैब की तो वेस्ट स्लैब का वॉल्यूम कैसे निकलेगा, वगैरह वगैरह। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आज Staircase के बारे में आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। और एक बात, अगर आपको इस पीपीटी स्लाइड की कॉपी चाहिए तो नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, उसे ज्वाइन कर हमें सेंड पीपीटी का मैसेज करें, आपको पीपीटी भेज दी जाएगी। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए ज़्यादा समय न खराब करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। यह हमारे Staircase का एक प्लान है जिसमें दो फ्लाइट है, मीन्स ये एक डॉगलेग्ड Staircase प्लान है और ये एक फ्लाइट का सेक्शन है। इसमें आप इसकी डायमेंशन डिटेल पर ध्यान मत दो, ये आपको कंफ्यूज करेंगी। मैं वन बाय वन आपको हर चीज़ समझाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि ट्रेड और riser होता क्या है एक Staircase में। तो देखो फ्रेंड्स, Staircase का जो ये वाला पार्ट है जिस पर हमारे पैर या जूते की नोक टक्कर मारती है, इसे हम राइज या riser कहते हैं। और ये वाले टॉप हिस्से को जिस पर हम पैर रखकर सीढ़ियाँ चढ़ते हैं उतरते हैं, इसे ट्रेड कहते हैं। बस आपका इतना ही जानना काफ़ी है इस वीडियो को समझने के लिए। बाकी हमारी Parts of Staircase की वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, जिसमें आप Staircase के सभी पार्ट को डिटेल में समझ सकते हैं इमेजेस के साथ। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बताता हूँ कि अगर आपको फ्लोर हाइट, Staircase विड्थ और riser का साइज पता है तो आप number of riser, number of tread, tread का साइज और ट्रेड की टोटल लेंथ बड़ी ही इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। तो चलिए वन बाय वन सभी कंडीशंस की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट कंडीशन ये है कि अगर आपको floor to floor height means building height और riser हाइट पता है और आपको नंबर ऑफ riser निकालने हैं तो कैसे निकालोगे, formula क्या यूज करोगे। मान लो हमारी बिल्डिंग की हाइट है 10 फीट और हाइट ऑफ riser है 6 इंच, तो नंबर ऑफ riser निकालने का formula होता है building height divide by riser height. तो ये आ जाएंगे कैलकुलेट होकर 20 नंबर। तो ये तो हो गई फर्स्ट कंडीशन। अब अगर सेकंड कंडीशन की बात करें तो अगर आपको नंबर ऑफ riser पता है या आपने जैसे अभी हमने कैलकुलेट किए हैं ऐसे कैलकुलेट कर लिए हैं तो आप नंबर ऑफ ट्रेड निकाल सकते हैं। ध्यान रखना, बिना नंबर ऑफ riser कैलकुलेट करे आप नंबर ऑफ ट्रेड नहीं निकाल सकते। तो अगर नंबर ऑफ riser का पता है तो इसका formula होता है number of tread find out करने का number of riser minus one.
तो मान लो नंबर ऑफ riser 20 हैं जो हमने अभी फाइंड आउट किए थे, तो नंबर ऑफ ट्रेड हो जाएंगे हमारे 20 minus one is equal to 19 number. Okay friends, I hope कि आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। तो अब हमारे पास क्या-क्या डाटा अवेलेबल हो गया है, number of riser, thickness of riser, floor to floor height, total width of staircase और नंबर ऑफ ट्रेड। बस हमें ट्रेड का साइज नहीं पता, तो अब आप ट्रेड का साइज भी इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, आइए देखते हैं। तो ट्रेड का साइज दो तरीके से फाइंड आउट किया जा सकता है। फर्स्ट मेथड में ट्रेड विड्थ को फाइंड आउट करने का formula है total width of stair divide by number of riser minus one. तो स्टेयर विड्थ है हमारी मान लो 15 feet divide by number of riser या स्टेप है 20 माइनस वन, तो ट्रेड विड्थ आ गई हमारी 9.47 इंच। सेकंड मेथड की बात करें तो ट्रेड विड्थ कैलकुलेट करने का formula है total width of stair divide by number of tread. Total stair width है 15 फीट इंटू 12 इंच, इसे फीट में कन्वर्ट करने के लिए, तो ये आ जाएंगे वही 9.47 इंच। Now फोर्थ कंडीशन क्या है कि अब हमारे पास ट्रेड की विड्थ भी है और नंबर ऑफ ट्रेड भी है, तो अब हम इजीली ट्रेड की टोटल लेंथ पता कर सकते हैं। कैसे? आपको टोटल ट्रेड लेंथ के लिए tread width means tread size को मल्टीप्लाई कर देना है नंबर ऑफ ट्रेड से, तो आपको ट्रेड की टोटल लेंथ मिल जाएगी। नाउ फिफ्थ, हमें वेस्ट स्लैब का वॉल्यूम निकालने में काफ़ी परेशानी होती है, भले ही हमारे पास इसकी थिकनेस, विड्थ और हाइट दी गई हो, क्योंकि यह स्लैब इंक्लाइंड होती है न कि हॉरिजॉन्टल। तो सबसे पहले तो हम वेस्ट स्लैब की इंक्लाइंड लेंथ कैलकुलेट करेंगे पाइथागोरस थ्योरम यूज करके, जिसका formula होता है L is equal to under root B की स्क्वायर प्लस एच की square, means base plus height की स्क्वायर। तो सपोज हमारे वेस्ट स्लैब की विड्थ यानी ब्रेड्थ है 3 मीटर और हाइट है 1.5 मीटर। आप यहाँ भी देख सकते हैं ये इसकी चौड़ाई है और ये हाइट, तो इसे कैलकुलेट करेंगे अंडर रूट 3 की स्क्वायर प्लस 1.5 की स्क्वायर, और ये इंक्लाइन लेंथ आ जाएगी हमारी कैलकुलेट होकर 3.35 मीटर। तो जब आपको इसकी इंक्लाइन लेंथ मिल गई है तो बस इसका वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेंगे, और वॉल्यूम निकालने का formula तो आप जानते ही हैं कि volume of waste slab is equal to L into B into H, और लेंथ आई है 3.5 मीटर, ब्रेथ है 1.2 मीटर और थिकनेस मीन्स हाइट है इसकी 150 एम एम और 0.15 मीटर जो जनरली ली जाती है। तो वेस्ट स्लैब का वॉल्यूम आ जाएगा 3.35 into 1.2 into 0.15 is equal to 0.603 cubic metre. और अगर Staircase में दो फ्लाइट है तो इसे बस सिंपली दो से मल्टीप्लाई कर देना और ये हो जाएगा दोनों फ्लाइट की वेस्ट स्लैब का volume 0.603 into two is equal to 1.206 cubic metre. Okay friends, okay friends, तो ये कुछ अलग-अलग डिफरेंट कंडीशंस हमारे सामने अक्सर अराइज होती हैं जब हम Staircase की कैलकुलेशन करते हैं। तो I hope कि अब आप इन सभी कंडीशंस को अच्छे से समझ गए होंगे और दी गई जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए जल्द मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में इसी सीरीज का नेक्स्ट पार्ट लेकर। और इस पीपीटी के लिए आप हमें मैसेज कर सकते हैं सेंड पीपीटी लिखकर हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में। ओके फ्रेंड्स, वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद guys. Thanks for watching, have a nice day.